हेलो फ्रेंड, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, पूज्य पंडित जी के द्वारा ये बताया गया है सबसे लास्ट वाली कथा में कि इस बार जो नवरात्रि आ रही है, माता दुर्गा घुड़सवारी पर आ रही है, यानी कि घोड़े पर सवार होकर आ रही है। और जब जब माता घुड़सवारी पर आती है तो सभी के लिए सुख, शांति, समृद्धि और सफलता का प्रतीक मानी जाती है। इन सब चीज़ों के लिए हमें उपाय तो करना ही पड़ते हैं। तो पंडित जी ने बहुत ही सरल उपाय बताया है, जो आपके धन संपदा के लिए है, व्यापार उन्नति के लिए है। यदि आपकी दुकान नहीं चल रही हो, कोई सा भी कोई टोटका कर दिया हो, कुछ भी हो, धन से रिलेटेड आपकी सारी समस्याएं खत्म करने के लिए एक बहुत ही सरल और अचूक उपाय है। उपाय आप ध्यान से सुनिए और ये वाला उपाय आप नवरात्रि के किसी भी दिन कर सकते हैं या तो ये नौ ही दिन तक कर सकते हैं। उपाय आपको शाम के समय करना है, प्रदोष काल में। अब उपाय ये है, सबसे पहले आपको लेना है कपूर। थोड़ा सा कपूर की डल्ली लेनी है या तो फिर जो कपूर की गोली आती है वो ही ले सकते हैं। सबसे पहले हम कपूर की गोली लेंगे, उसके बाद में उसके ऊपर रखेंगे हम दो साबुत लौंग। लौंग लेंगे, उसके ऊपर रख देंगे। ये हम कटोरी में भी कर सकते हैं और दीपक में भी कर सकते हैं। कपूर के ऊपर हम दो लौंग रख देंगे। उसके बाद में माता लक्ष्मी का नाम लेकर हम उसे जला देंगे। फिर श्री शिवा नमस्तुभ्यम का जाप करेंगे और जब वो बुझ जाएगा तब हम उसे हमारे पूरे घर में घुमा देंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम और महालक्ष्मी जी का नाम लेकर अपनी मनोकामना बोलकर हम उसे पूरे घर में घुमा देंगे और रख देंगे। इससे आपके घर की सारी नेगेटिविटी दूर होगी, पॉजिटिविटी आएगी। लौंग और कपूर नेगेटिविटी को ख़त्म करते हैं और माता लक्ष्मी का आगमन होता है। ऐसा करने से आपके सारे घर की नेगेटिविटी दूर होने के बाद सब कुछ अच्छा होगा, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण भी होगी। ये उपाय आप ज़रूर करिए, बिल्कुल भी करना ना भूलें। किसी भी दिन कर सकते हैं या नौ ही दिन कर सकते हैं, बहुत आसान उपाय है। Thank you friend, Shri शिवाय नमस्ते।